So hello दोस्तों, की हाल चाल तोटे सा रहां दा, एक को आपे तो स्वागत है, मेरे इक नवी वीडियोज So guys, जैसा कि इस वीडियो के थमनेल पर आप देख क्या है हो, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे बात करेंगे CGC जंजेडी की placements के बारे में, की placements का क्या scene है, average package क्या है, highest package क्या है जो placement की जो यहां पर stats show कर रहे हैं, वो असली है या नहीं तो सारी चीज़े हम बहुत आए, detail में डिसकस करने वाले है, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो, तो चैनल को subscribe कर लो, ता कि कोई भी latest information मेरी CGC से related, चंडीगर उवेस्टी से related, कोई भी ऐसी information या जो podcast होने वाले है, placement, जो कि आपके seniors रहने वाले है, उनके साथ जो podcast ह होने वाले है, कोई भी ऐसी information आप ना करें, उसके लिए चैनल को subscribe कर लो, bell icon को दबा लो, उसके बाद शुरू करते हम अपनी वीडियो को, जिसमें सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि CGC क्या है, CGC Chandigal Group of Colleges है, जिसके अंडर दो campus आते है, Landra campus और जंजेडी campus, इस एली बार में ही NAC का A plus grade मिल गया, और यहां को जो highest package है, वो क्या रहेगा, अनमोल बटेजा को मिला है, 45 लाग का highest package है, जो की Amazon ने दिया, ठीक है, Amazon ने 45 लाग का highest package दिया है, और जो NAC का A plus grade मिला है, वो भी आपको दिखा देता हूँ कि इनको कितना pointer मिला है, इनको जो pointer मिल गई है, तो मतलब कि यहां का infrastructure है, जो यहां का curriculum है, जो faculty की quality है, वो काफी अच्छी है, इसलिए NAC का A plus grade मिला है, तो यहां पे जो सबसे अची बात है, कि यहां की जो fee structure है, बहुत जादा कम है, तो अगर यहां पे आप admission लेना सोच रहे हैं, तो आप up to 100% scholarship तक भी पढ़ सक है, तो आपके fees कितनी लग जाएगी, 12 to 13 lakh रुपीज, यहां पे आपके under 8 lakh रुपीज पूरी Batex CSE हो जाने वाली है, academic fees आपकी half है यहां पे as compared to Chandigarh University, लेकिन अगर हम placement की बात करें, तो अगर जो Chandigarh University है ना, जो उनके chancellor है, वही chancellor है CGC के, तो इससे क्या होता है कि जो placement प्रोग्राम है, वो दोनों का joint placement program है, मतलब कि जितनी भी companies, Chandigarh University में आने वाली है placement के लिए, वही सारी same companies placement के लिए आने वाले है CGC में, चाए वो CGC लांडरा हो, चाए CGC जंजेडियो, सीनो, Chandigarh University, जंजेडियो और जो लांडरा campus है, तीनों के बचों को एक साथ placement ब प्रोड़ा है, तो यहां भी 800 से जादे कमपनी आई है, जो आज तक का हाईस stipend मिला है, वो एक लाग का मिला है, उसके बाद यहां पे 8500 बच्चों को placement offer मिला है, तो 8500 बच्चों को placement offer मिला है, नहीं ऐसा नहीं है, बहुत बच्चों को multiple placement offer मिलते है, जैसे मुझे खुद को तीन कंपनी से ओफर मिले थे, Cap Gymnai, Wipro, Cognizant तो ऐसे गर के बहुत से बच्चों को multiple placement ओफर भी मिलते हैं, लेकिन आज तक का highest package 45 lakh का आमन बतेजा को मिला है, Amazon ने दिया है, तो आप यहाँ से यह point भी note कर सकते कि यहाँ पे जो Amazon जैसी product based companies हैं, वो भी placement के लिए आ रहे हैं, Amazon Mew, Mew Sigma, Nutanix, Speedpost, ऐसे मतलब बहुत सी product based companies हैं, वो भी यहाँ admission के लिए आ रहे हैं, लेकिन सब कुछ किस पर डिपेंड करेगा आपके eligibility criteria के ओपर, placement यहाँ की 100% है, लेकिन eligible students की, eligible students का मतलब क्या है कि जिन बच्चों के 10th में, मतलब अब क्या होते हैं, जैसे कि कोई company आ रही है, जैसे suppose करिये कि विपरो ही आ रही है, तो जब विपरो आई थी ना, तो अब विपरो ऐसा है कि वो Chandigarh University में उन्होंने सिरफ placement के लिए उसको बुलाया, ठीक है, टाइ अप करके, लेकिन अब placement जो company है, वो तो अपने basis के ओपर देगी ना placement, तो अब जैसे विपरो ही placement के लिए, तो विपरो बोलेगी कि मेरे exam वही बच्चे फिल कर पाएंगे, मतलब हम उनी को रखेंगे, जिनके 10th में 60% होंगे, 12th में 60% होंगे और degree में 60% होंगे, और किसी भी subject में उनकी backlog नहीं होगी, तभी वो हमारा exam दे पाएंगे, तो अगर आप eligible ही नहीं होगे, तो आप विपरो जैसी company के लिए भी apply नहीं कर पाओगे, जैसे अगर आपके 60% से कम marks हैं, तो अगर आपके 10th में, 12th में किसी भी जगा अभी 60% से कम marks हैं, तो आपके placement के chances बहुत कम हैं, क्योंकि मतलब 10 से 12 companies यह ऐसी आएंगी, जैसे कि जो top level की companies होती हैं, जो 60% से नीचे marks accept करती हैं, लेकिन जितने भी mass recruiter companies हैं, जहां हमारे placement होने के chances ज़ादा होते हैं, कि 90% chances होते हैं, कि mass recruiters MNCs में ही place हो, लेकिन उसमें अगर आप eligibility criteria आपका 60% तक ही रहता है, उससे कम वो accept नहीं करते हैं, तो अगर आप उससे कम हैं, तो आपके कोई भी college में आप जाएं, बड़े से बड़े college में जाएं, वो भी आपकी placement नहीं करवा पाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान रखना कि eligible students जो रहेंगे, उन सब बच्चों की यहाँ पे placement हो जाती है, average package की अगर बात करें तो 3-4 lakh का average package आपको मिल जाएगा, जो की mass recruiter companies जाएसे की Wipro, Cognizant, Cap Gymnay ही देंगी, आपको 3-4 lakh का average package मिल जाएगा, जिस पे 90% बच्चे प्लेस होने वाले लेकिन आपको जो मौका है, जो बच्चे मतलब prime अच्छे होंगे, जिनका companies का वो exam दे के उनके package बग्यारा ले सकते हैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपका पिछल academic record भी अच्छा होना चीए, अगर वो अच्छा नहीं है, तो आपके पास एक option है कि NOIS वाली option से आप जो open exam है, जो है, जो है, साइट उस पे जाके register करें, और जिस भी exam में आपके कम marks है, वो exam आप दुबारा दे के, जो आपने marks हैं, वो at least 60-65% से उपर तो कर ले, अगर मतलब 60 से कम है, तो 60 से उपर तो करी ही लिए, लेकिन अगर आपके 60 है, तो आप एक try दे के more than 65 या 70% कर सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत सारी company में बैटने का मौका मिल जाएगा, और future में जाके भी आपको उससे बहुत help होगी, तो उसके बाद अगर हम देखे कि कौन से बच्छे को कहा का placement मिली है, तो सबसे पहले तो highest package की बात कर लेते हैं, Amazon में 45 लाग का मिला है, उसके बाद Mega को मैंने सब की profile चेक कर थी, सभी genuine cases है, सब जहाँ पे जहाँ पे लिखा हुआ है, सब वहीं वहीं पे काम कर रहे हैं, तो मतलब आपको यहाँ पे कापी अच्छी opportunity मिल सकती है, तो उसके बाद अगर यहाँ पे आप जैसे placement के लिए आपको support का, इनका placement department है, जहाँ पे आपको placement सिखाएंगे, उसमें short skills सिखाएंगे, aptitude सिखाएंगे, ठीक है technical skills सिखाएंगे, उसके बाद corporate affairs सिखाएंगे, कैसे आपको dress करना है, कैसे बात करना है, कैसे meetings में बोलना है, तो सारी चीज़े आपको CCTP department train कर देगा, ताकि जब आप real interview में जाके बैठें, तो आप सारा आपको यहाँ बता दें, कि आपको पूरी यहाँ पर मिलने वाली है, तो fee structure अगर आपको जानना है, तो fee structure बहुत जादा कम है, लेकिन वो आपको सीधा directly, college की help line number के call करके, मंगाना पड़ेगा, ब्रोचर, यहाँ पर website के ओपर fee structure अविलेवल नहीं है, तो आप website के ओपर directly call करके admission help line से number पूछ सकते हैं, या सारे description में links वगयरा given है, जिससे आप register भी कर सकते हैं, call करके website भी पूछ सकते हैं, तो comments में सारे question के आप answer तो मिल ही जाएंगे, तो I hope आपको इस वीडियो से help मिली हो, वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like कर देना, चैनल को subscribe कर देना मिलते हैं इसी क्लिसी वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई